तो आप कबसे हैं राजनेती में? मैं राजनेती में स्टूडेन लाइफ से हूँ मैं अपनी इनुष्टी में प्रेजडेन था ट्वाइस और जिस साल में इनुष्टी छोड़ रहा था तो तभी मुझे चर्ण सिंग जी ने बुलाया और चर्ण सिंग जी के तब 30 MLA's छोड़ गये थे किस साल के बात है? यह यह देट इस 1973 तो उन्होंने का असरकवाल देखो बेईमान मैंने पार्टी बनाई थी किसानों की यह मुझे छोड़ गये मेरा हाथ पकड़के उन्हों बड़ा इमोशनिल होके कहा कि तुम इस पार्टी को संभालो किसानों की पार्टी है और किसी से बात मत करो अभी जाके मेरी मीटिंग है शाम को पांच बज़े जीम खाना में उससे पहले एनॉंस कर दो तुम मेरे साथ हो और किसी से मत मशुड़ा जैसे उन्होंनों कहा था वैसे ही किया नेक्स डे आ गया कि मैं उनके साथ हो ना कि जगडा कुछ ना कुछ चलता रहता है बट होल टाइम पॉलिटिक्स में आ गया फिर प्रेक्षिस वागेरा नहीं कर पाया जो कैसे थे वो चरन सिंग जी वो अच्छे थे उनकी दिक्कत क्या थी कि उनको किसी भी तरह प्राइम मिनिस्टर बनने का एक सपना देखते थे वो तो उसमें उन्हों नहीं दरुदर किया होरो कल्चर इमांदार बहुत स्वीट आदमी थे बट ये मतलब हमारे जो पॉलिटिशन के काफी लोगों को ये हो जाती है कि बस बनना ही बनना है मतलब सब कुछ कॉम्प्रमाइज करके बनना है मैं आपको कहरा हूँ आपकी पूरी जो स्टेंथ है जो किसी के पास नहीं है वो यह है कि मुझे कुछ नहीं चाहिए इससे सामने वाले सब खलास हो जाते हैं पर ये होता क्यों है कि मतलब इतनी मतलब इंपेशन्स हो जाती है कि बस हर हालत में ही मतलब काफी पॉलिटिशन ऐसे होता है आजादी कि फोरण बात तो राजनीती एक तरह से करता भी था और लोग करते थे उसको उस तरह फिर ये प्रोफेशन हो गया और अब ये बिजनेस हो गया आप जम्मू कश्मीर में जब थे मतलब बड़ा कॉम्प्लिकेटेड टाइम थी इसके बारे में आपकी क्या राय है मेरी ये राय है कि जम्मू कश्मीर को आप जबरदस्ती है फॉज से ठीक नहीं रख सकते हैं वहां के लोगों को जीत के आप कुछ भी कर सकते हैं और वहां के लोग अनियेबिल हैं ऐसा नहीं के इंपॉसिबिल है मैंने तो देखा मैंने उनको अपने साथ किया आपने अंदर से डीटेल से देखा solution वहां किस बेसिस पे आएगा इमीजेटली तो उनकी स्टेट हुड वापस करना चीए उनको इतना 317 ही चुभा जितनी स्टेट हुड लेकर यूनियन टेरिटरी बनाना चुभा और यूनियन टेरिटरी इन्होंने किस लिए बनाया जो मुझे लगता है मुझे नहीं बताई वो बात इनको यह अंदाजा था कि पुलिस रिवोल्ट कर जाएगी जब कैसा नहीं था पुलिस इतनी फेटफुली रही भारा सरकार के साथ कि एद का महीना था एक एक सिपाही ने चुटी भी नहीं वांगी भाही लाइन में रहे तो एक तो स्टेट हुड और इनका प्रॉमिस भी है मिशाह का हाउस में उसको इंगेटली वापस करना चाहिए और फिर एलेक्शन करा देने चाहिए बट जब मैं जमू गया ये जमू के लोगों को भी लगता है कि हमारा मतलब स्टेट हुड ले लिया तो वह भी खुश नहीं है सबसे ज़्यादे कोई चीज चुगी है तो ये वाप मतलब कर क्यों नहीं नहीं इसको पता नहीं मेरी बात भी मैने कहा वापस कराईयं तो बहल लग वह दिया होगा था दो रहा है सब टीक कहाँच iç चला सारी कि उसमें इनकी स्पीचिस हैं जिसमें कहता कि जब वोड देने जाओ तो पुल्वामा की शाहदत को याद रखना जैसे ही मैंने पुल्वामा की बाने में सुना मुझे पता लगा कि हमारे जु शहीद है अरपोर्ट आ रहे हैं तो मैं सिधा एरपोर्ट गया हमारी सेक्यरिटी वालयों ने मुझे का कि नइढने आप जाइए नइड अगर में का मैं जा रहे हू तो मैं उस टाइम मुझे पंड कर लिया मुझे की जिल नहीं कर दिया तो मुझे सु ही कम्रे में नीगल सकते हैं कि आप भार नी जा सकते, मैं मतलब, मैंने सेक्योरिटी वालों से बोला ही, एक मतलब ऐसे कैसे कर सकते हैं, और फिर लड़के में वहां से निकला, तो मुझे लग रहा था कि एक पूरा वहां पे शो सा क्रियेट हो रहा है, हाँ, था ही, वो प्रधान मंत्री को शेनकर जाना राजना सिंग आये थे, मैं था, हम लोगों ने शद्धान जली दी थी, प्रधान मंत्री को उसी दिन जाना चाहिए था, ने मगर मुझे उसमें क्या शोक लगा, कि ऐसे लग रहा था कि एक कोई बड़ा इवेंट सा हो रहा है, और वहां पे प्रधान मंत्री आये हैं, और भाईया देखो, काफी डिस्टेस्टफुल सा था, जिस दिन ये हुआ, तो ये नेशनल कॉर्वेट पार्क में शूटिंग करा रहा था अपने, तो ये एविलेबिल मैंने तीन-चार बार कोशिश की मिला ही नहीं मुझे को, पांच ये अच्छे बज़े इसका फोन है, अह उसका फोन आया, चाथपाल भाई आप बोल दी, मैं दो चैनल को बोल चुका था इवात, तो इनने का नहीं कुछ नहीं बोलना इस पर, मैं ठीक है, मैं समझा कुछ जांच वांच कराएंगे, उसको असर पड़ेगा, कुछ भी नहीं, तीसरे दिन इनका आगया कि ये पुल इसे मांग लेते, तो मैं इमिजेटली कर देता, मैं तो वहाँ स्टूडेंस जब जमों जाते थे वरस में, उनको एरक्राफ्ट से, दिल्ली में एरक्राफ्ट इमिजेटली मिलता है किराय पर, चार महीने तक एप्लिकेशन, उनकी पड़ी रही होम मिनिस्टी में, और चार महीने बाद वहो खारिज कर दी, कि नहीं देंगे, तब वह सड़क से चले, इतना बड़ा, मतलब चार महीने के लिए वह चले नहीं? चले नहीं इसलिए कि सड़क से चलना बिल्कूल इंसक्योर होता है, वह उनके उसमें नहीं है सिस्टम में, पांच जहाज माँए थे उन थी के अटेक हो सकता है, इसके अलावा वो जो गाड़ी टकराई थी, वो दस दिन से घूम रही थी, वहाँ पूरा आप समझेए के भरी हुई विस फोटक से, वो कैसे मतलब इतना एक्स्प्लोसिव लिए, कैसे मतलब ऐसे घूम रही थी, सिस्टम नहीं था ठीक से, और जब म हम तो जब अपनी पूलीस को भेजते थे, कश्मीर की, तो पूरी रोड पे सिविल ट्रेफिक बिल्कुल रोग देते थे, सेनिटाइज कर देते थे, तब भेजते थे, ना हाइवे सेनिटाइज था, ना वो लिंक रोड, और लिंक रोड जहाँ हाँ हाइवे में मिलती है, वहाँ रिवाद यह है, कि वहाँ एक जिपसी खड़ी होनी चाहिए, जो उसे रोग देके नहीं है, यह का फिला चला जा, CRP कर तब जाना, कुछ नहीं था, तो जब आप वहाँ गये, जैसे पॉलिटिक्स में हम ऐसी घटनाओं में जाते हैं, तो जब हम कहीं पहले पहुं तो बोला, नहीं नहीं, इस पर आपको चुप रहना है, मैं चाहता था कि कुछ सर इसमें कटने चाहिए, जिनके जिम्मेबारी थी, कुछ भी नहीं हुआ, उसको इलेक्शन के लिए यूज करना चाहते थे, कि यह पाकिस्तान ने किया, हमारे जवान मारे, और अब हम हराए भारत जोड़ो यात्रा में हम वहीं से निकले, एक्चली साइट से निकले, पुलवामा से, तो मुझे यह लग रहा था कि, जो आपने बोला, कि ऐसी जगह पे, strategic जगह पे, इतना explosive कहां से आ गया, कैसे आया, वो मेरे question, मेरे दिमाग में question था, सारा पाकिस्तान से आया था, इतना 600-300 किलो, हाँ, यह border तो हमारा porous है, और यह इतना explosive, indigenously procureur करते तो वो बात फैल जाती, यह 10-12 quintal तो आया हुआ था, उसमें से यह गाड़ी पूरी भरी थी explosive से, और बताया मुझे जब मैं गया, कि साब, यह तो 10-12 दिन से घुम रही थी गाड़ी, जो गाड़ी चल पर उन पर कोई निघा नहीं थे, intelligence agencies की, यहां मीडिया में मतलब मैं देख रहा था, यहां पर इतना बड़ा caste census का मुद्धा है, बट अब आज कल बस इसरेल, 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 कास सेंसस को नहीं दिखा, मतलब जो चाहे वो अदानी हो, चाहे वो caste सेंसस हो, जो ज़रूरी आते हैं, उसका कुछ नहीं होगा, मगर इसरेल हो, बॉलीवूड हो, क्रिकेट हो, उस पर चलते जाएगा, अदानी तो आपने इसके चिपका दिया, वो तो चुटेगा निए, गाउं गाउं चेल अदानी का, और लोग यह कहते हैं, अदानी के हाँ इसी का रुक्या है, व और यहां पहुंचते हैं, उसकी प्राइस इंफलेट हो जाती है, और फिर लोगों को बिजली के लिए जादा रेट देना पड़ता है, मगर वो भी मीडिया ने कहीं नहीं उठाया, मुझे ख़बर यह दी गई, कि जिस दिन में करन थापर का इंटरू किया, इन्हों ने ब पुल्वामा की बात की है, इसके कारण यह किया गया है, टोटल डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, मैंने नोटिस किया, जब आपने पुल्वामा की बात की, तो यह सब डर गए थे, लेकिन अतीक हमद ने उसको दस दिन तक खतब कर दिया, बिलकुर, भारत जोड़ो यात्रा म पास जाना है, और अगर आप जनता के पास जाते हैं, तो बहुत जल्दी जनता को बात समझा जाते हैं, तो टाइम नहीं लगता, जनता तो अबेर है देश में, उनने मालूम नहीं है, बट उन पर कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, कहां केह, किसको केह, उनके हो, bureaucracy हो, जो OBC वर्ग है, जो दलित वर्ग है, जो ट्राइबल वर्ग है, उनका कोई representation है, मतलब आप बिलीव नहीं कर सकते, मीडिया में, चाहे आप सबसे बड़े मीडिया हॉसे देख लीजिए, यह सारे जो एंकर्स हैं, सारे रिपोर्टर्स देख लीजिए, इसमें एक OBC नहीं है, एक दलित नहीं है, एक ट्राइबल नहीं है, इसके बारे में आपकी क्या राय है? नहीं, मैं तो चुके लोहिया ही रहा हूं, तो लोहिया ने एक बार कहा था कि मुझे कमेटी बनानी थी, गोवा की आजादी की, तो मैं जब भी कमेटी बनाऊं उसमें 48% अपरकास्ट आ जाते थे, नाम मांगू तो भी वही आते थे, तो यह सिस्टम बन गया यहां का, इस तो इसको कमपलसरी करना पड़े का इतने परसेंट हो, जैसे नोकरियूम हो गया उस तरह से, और दूसरे उन वर्गों में थोड़ा चेतना बढ़ानी पड़े कि तू इन पेशों में आओ, तो इसमें इंट्रेस्टिंग बात यह है कि जो स्थिति है, अच्छी, अच्छी का सिस्टम है, उसमें कोई OBC नहीं है, कोई Dalit नहीं है, कोई Tribal, तो एक प्रकार से, loudspeaker on कर देते हैं, और इतना loud करते हैं कोई कुछ बोल नहीं सकता है, जैसे आपने पुल्वामा की बात की, कास सेंस्स की बात की, अधानी की बात की, बस loudspeaker, मोधी जी loudspeaker on कर द कुछ दिन पहले मैं दिली में तीन-चार गंटे बढ़ईयों के साथ काम किया, तो वो मुझे बता रहे थे कि हम सोफा बनाते हैं, चैर बनाते हैं, टेबल बनाते हैं, मगर जिस शोरूम में वो बिखता है, उसमें हम जानी सकते हैं, मतलब काम हमारा, महनत हमारी, मगर फल ह और कितना गुना है, नहांस करके पैसा लेते हैं उसका, इनको तो कुछ मिलता नहीं गरीब हो है, तो बहुत ही एक्स्टेटेटिव सिस्टम है, तो अगर आप GST देखें, GST भी इंडारेक्ट टैक्स है, उसमें छोटे वियापारी, किसान, मजदूर, वो टैक्स भरते हैं किसान अंदोलन में तो आपने काफी कॉमेंट किया है, वो भी मतलब उनके घर में से पैसे निकालने का तरीका था, नहीं वो तो इनका मैं बताता हूं, अगर आप नहीं हटा हूँगे इस बार, तो खेती को तो ये पूरी तरह खता, मनलब किसान छोड़ के बाग जाएगा और ये कॉर्पोरेट को दे दें, इनका ये इरादा है, मैं तो खेती करता था, मेरे गाउ में पूरी यूपी की सबसे बड़ी काश थी, एक हमारे चाचा थे, उनके पास धाई हजार बीगा जमीन थी, और आज मैं जाता हूं, तो सब लड़के शेहर में आ गए हैं, चुक खतम करी दी से एलाके अगनी वीर, अगनी वीर में कौन इतने से अरसे के लिए अपनी जान देगा, कुई शने शने सब लोगों को, ये हर इंस्टिटूशन को पकड़ के खतम कर देते हैं, इनके मतलब इमीजिटली ये, चाहे वो सेना हो, सरकार हो, बिरोक्रिसी हो, इलेक कॉसलर्स हैं, पिछले एक साल में लगे हैं, वो हंड्रेड परसेंट वो हैं, जिनके संग से कनेक्शन थे, उसके बिना आप कोई नोकरी नहीं पा सकते हैं और सेंट्रल यूश्टिटी तो बिलकुल नहीं पा सकते हैं, जो इंटर कॉलिज के प्रिंसिपल होने लायक भी न देखिए, सबसे बेसिक सवाल है, कि किसान को उसकी फसल का दाम सही नहीं मिलता है, और उसके चलते वो हर साल गरीब होता जाता है, जो एक फसल का दाम पिछले साल था, खाड का और बाकी चीज़ों का जो दाम था, उसकी तुलनामे इस साल में और फरक हो जाता है, तो उसक पर्चेजिंग पावर हर साल कम होती चली जाती है और उसे पता नहीं चलता है यह जो उसकी पर्चेजिंग पावर कम होती है उसको एहसासी नहीं पता भी नहीं चलता है तो वह तो मैंने देखा जब पब्लिक मीटिंग्स में बताते हैं तो कहते हैं हमें तो पता ही नहीं था है तुम पता ही नहीं तुम गरीब हो रहे हो तो उन्हें सुनके बुरा लगता है फिर मैं समझाता हूं बताओ पिछले साल इतने गंडे में कितना सामान खरीते थे इस स कितना खरीगते हो तो सबसे पहले है कि जो पैरिटी यह है MSP इसको लागू करना चाहिए MSP में यह नहीं कि सरकार सारी फसलों का MSP दे लेकिन MSP करने से बाजार गिरेगा नहीं और MSP है इसलिए कि बाजार एक खास जो आपने दाम ते किया उससे नीचे गिरेगा तो सरकार इंटर्वीन करेगी और यह पंडी जी के जमाने से जो नागपूर समेलन में जब हालाल जी ने कराया था यह कि हम इंटर्वीन करेंगे और खरील लेंगे तो MSP का लागू होना बहुत जरूरी है और MSP पर इन्होंने किसानों से धोका किया जब उसकानून वापस लिए तो कहा था हम MSP करेंगे और आज तक नहीं किया वो क्यों नहीं किया चूंकि अडानी ने बड़े बड़े गोदाम बना दी है फसलें एक दाम पर खरीद ली अगले सान उनके दाम बढ़ जाएंगे वो बेचे का MSP होगा तो किसान इनको सस्ते दाम पर नहीं देगा तो MSP का होना सबसे ज़्यादा जरूरी है फिर जो उसके लिए आप खाद बिजली पानी जो भी सरकार देती है उसके दामों पर कंट्रोल करना पड़ेगा वो बेत पूरा जो स्टॉरिज का इंफरस्ट्रक्ट्चर है अपने हाथों में ले लिया है इसका एक मैंने जम्हू कश्मीर में देखा इसका एफेक्ट हिमाचल में दिखता है अलग-अलग states में, हरियाना पंजाब में, हरियाना में तो पानी पत्में बड़े-बड़े गोदाम बना दिये हैं तो पूरा मतलब जो storage का infrastructure ये capture कर लिया है तो पर जब भी ये prices को मतलब उपर कर नीचे कर सकते हैं तो ये किसानों को मतलब direct नुकसान पहुचाते हैं जो किसान का जो storage की capability होती है उसके बारे में सरकारें ज्यादा नहीं सोचती है उस ज्यादा नहीं बिल्कुल नहीं सोचती है अब नौर्थीस में भी थे हां मेगा लें वो मुझे punishment posting दी गई थी गोवा के बाद क्योंकि गोवा में मैंने corruption के बारे में बहुत बोला था लेकिन वच्छी गोवा से हटा दिया गया था हां गोवा से हटा के नौर्थीस बेच दिया गया था और मेगाले बहुत अच्छी जगह है कोई जगड़े टंटे की नहीं है रिलाक्स अच्छे लोग है संग्वा साहब कर लड़ का चीफ फिनिस्टर था तो उससे बहुत बढ़िया relationship रही कोई दिक्कत नहीं हुई मुझे तो मनिपूर के बारे में क्या राया आपके वहां मतलब पूरा failure है सरकार की चीफ फिनिस्टर जा नहीं सकता कुछ कर नहीं सकता लेकिन उसको अभी तक घटा नहीं रहे है यह जमुन कश्मीर का भी ऐसे प्रयोग करते हैं पंजाब का भी ऐसे प्रयोग करते हैं मनिपूर क वहाँ जो आप कहे है बिलकुल है वहाँ कोई कंट्रोल नहीं थी पूरी क्रावड निकला एफ। आपके हैं वहाँ कोई कंट्रोल नहीं नहीं है मतलब दो दो सेट बन गये हैं अई इस तरह दूसरा नॉसरा नॉसरी लभी नॉर्ग-east कैटल्ड ठीन्वैं है इन्हों भी शदीद पूछिये मतावत मुझे लगता है कि हिंदुस्तान की राजनीती में आज दो विचार धाराओं की लडाई है एक आरेसेस गांधी वाली एक आरेसेस और एक गांधी वाली और दोनों एक प्रकार से हिंदुइजम के एक्सप्रेशन है वो नफरत का हिंसा का तो इस इस फाइट के बारे में आप क्या सोचना है कि हिंदुस्तान कंट्री के तोर पे तभी सर्वाइब करेगा जब वो लिबरल हिंदुजम के रास्ते पी चलेगा जो गांधी का बिजन है गांधी न ऐसे ही नहीं कहा था तो हिंदु का जो लिबरल हिंदु थाउट है वो ही रहेगा तो देश सर्वाइब करेगा वो टुकडे टुकडे हो जाएगा दर्वाइस और ये कोई राजनितिक बात नहीं है मुल्क के अस्तित के लिए ज़रूरी है कि हम मिलजुल के रहें एक दूसरे के साथ रहें ज़गडा ना करें नहीं ज़गडा होगा तो मुल्क ही नहीं रहेगा हाँ बिल्कुल मुल्क का मतलब ही है कि मतलब भाहिचारे से मिलजुल के रहें मिलजुल के लोग रहें तो आपका मतलब काफी सालों से का Congress का जो Vision है कि हम क्यों इन से different हैं, ये क्या चाहते हैं वो क्यों आपके हग में नहीं है ये political लोग भी नहीं बोलते हैं, उन को ये बोलना चाहिए और जो आप कह रहे थे, जो crystallization होना चाहिए political अब यह राजनेतिक लड़ाई नहीं है, अब यह आईडियलोजिकल लड़ाई है, वो क्रिस्टिलाइजेशन इतना हो नहीं रहा है. क्योंकर देखिए, इंदुस्तान का आदमी जो पॉलिटिक्स में एक्टिव है, वो राजनीती तक और अपने तक एक्टिव है, वो एक तो पहले तो देश के बारे में उस तरह नहीं सोचता, जैसे सोचना चाहिए, और वो जो ब्रॉडर इशूस हैं, उन पे राय नहीं बना है, वो तो इनफॉर्मेशन का सिस्टम तो वन वे हो गया है, उसमें आप की बात तो आएगी नहीं, जो दूसरी बात है वो आएगी, और लेकिन एक अच्छी चीज होई है, कि लोगों ने टीवी देखना बंद कर दिया, भरोसा चला गया है, इस वक्त हम लोगों की एकी स् सोचल मीडिया से फैलती है, यह उसको भी रोकने के सिस्टम ढूंड रहे हैं, कैसे रोका जाए, वो अभी नहीं हुआ है, लेकिन वो हमारी स्टेंथ है, जो बिंटेड मीडिया है, इलेक्ट्रोनिक है, इस सब को इन्होंने कंट्रोल कर दिया, वन साइडिड कर दिया, लेक मेरे अकाउंट को तो पूरा सप्रेस किया जाता है, जयते चाहिए वो मेरी यूट्यूब हो, फेस्बूक हो, आपके होगा, पर आपके समर्थन में जो लोग करते हैं, उसे नहीं रोक सकते हैं, मगर जो ही है आपकी स्टेंथ, जो सेंट्रल मेरा अकाउंट है, उसको तो प अदानी के बात हो, MSP के बात हो, किसानों के बात हो तो ये कोई ना कोई गिमिक निकाल देते हैं, और अभी मैने देखा कि जब मैने परल्लमेंट में अदानी की स्पीच दी, तो सबसे पहले TV off कर दिया, उसके बाद मुझे परल्लमेंट से निकाल दिया, और फिर स्पेशल session की बात हुई उसके बाद special session के अंदर भारत या इंडिया का discussion की बात हुई और फिर end में women's bill की बात हुई और women's bill भी वैसा कि वो 10 साल में आएगा आज निया तो ये इनका ये तरीका जो है चाहे वो पुल्वामा हो women's bill हो distract करने का इनका बहुत effective तरीका है दो तीन चीज़े हैं प्रदान मंत्री की एक तो ये किसी भी चीज़ को वो बना देता है event छोटे छोटी चीज़ का और उसका अपने पक्ष में इस्तेमाल कर लेते हैं women's कि बिल्डिंग नई बिल्डिंग में जा रहे थे तो constitution को हाथ में पगड़के पूरा मतलब राव नई बिल्डिंग वाला इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी पर उनको पथर लगवाना था कि मैंने बनवाई थी एक लेकिन वो हर चीज को उसी तरह से बहुत मेगलो मेगली नियक की तरह करते हैं जैसे पुराना हाउस है उसमें अगर आप आप अर्फियर आप एक्सपंशन करना जाते हैं तो Central Hall में आप लोगसबा डाल जीजए लोगसबा में새 अप राजसबा डाल जा helik Con Increase हो गया हग चाम मतलब Central Hall में मतलब वुुूँक्ण टो इस Kim स rennesis यू साल चलेगी है कि तो बिलकूल और अगर आपको Central Hall चाहिए तो NXC में Central Hall कर लेते हैं, तो प्रॉब्लम ही नहीं थी, बड़ प्रॉब्लम क्रियेट करके, शो करके, पूरा वतलब, इससे देश को काफी नुकसान होता है, क्योंकि जो में इसूज रहे हैं, लोग ना समझें तो दिक्कत है, लोग हर चीज समझ रहे हैं मैं तो बिल्कुल नीचे तक जाता हूँ, वो सब बोल रहे हैं इस चीज को, किसाब इसको करना वरना कुछ नहीं है, यह सही करता रहता है, और एक्चली जब मैं इनके भाशन सुनता हूँ, और इनकी जो पॉलिसीज देखता हूँ, तो एक्चली डेप्थ नहीं है, डीट करना है, और वो उस तरह से जो जवाब देही जनता के लिए होती, वो महसूस भी नहीं करते हैं, आपने काफी बहुदुरी के साथ, जो पुल्वामा के बारे में बोला, आपने जो अदानी के बारे में बोला, तो फिर आपको धंकाया गया, CBI इंक्वाइरिंग कर आएगी मैंने शिकायत की, जिनकी की, उनका आज तक इंटरोगेशन नहीं हुआ, मेरे हाँ तीन-तीन बार आ गए, मेरे स्टाफ के लोगों के फोन ले गए, CBI वाले, मैंने का भे तुम कुछ कर लो, मेरा कुछ नहीं विगाड सकते, मैं तो फकीर हूँ, मेरे बेना कुछ है, तो त मजबूरी है, उनकी मजबूरी है, क्या करें हो, हम बात कर रहे हैं, तो इसके बाद में आपको पर भी थोड़ा आकरमन करेंगे, जब भी हम किसे बात करते हैं, एक दम आकरमन शुरू हो जाता है उन पर, आणी करेंगे मेरे तो करते रहते हैं, जादे दिक्कत नहीं, आप झाल झाल